नमस्कार दोस्तो मरंजित कुमार और आप सभी को हमारे यूटूब चेनल आरकेस धामाका में एक बार फिर साब सभी का हार्दिक स्वागत थे तो दोस्तो कैसे आप सब उम्मिदे कि आप लोग सभी अच्छा ही होंगे और आज है फर्स डिसंबर और सुभा के बजरे आठ तो सबसे पले आप सभी को प्यार भारा गुड मॉर्निंग और अभी हम यहाँ गिरेडी जीले के एक छोटे से गाव डोमन गोलगो में है जो कि यहाँ पर मेरा फुवा घर है और मेरे फुफा का एक बायकी एक्सिडेंट हो गया था जिससे काफी गहरी चोट आई थी तो उन्हीं को देखने के लिए आई हुए थी यहाँ पर और पीछे देख सकते हैं मेरे भाया मनोज भी साथ में है आज हम लोग यहाँ से जानने वाले हैं सोना पहाडी नाम तो सुने ही होंगे जो कि यहाँ से लगभग 10 किलोमीटर की डिस्टेंस है जो कि आज का हमारा यह ब्लोग वीडियो एस्पेसल सोना पहाडी को लेकर है तो वीडियो पर बने रहिएगा और साथ हमारी चैनल पर नहीं होंगे तो हमारी चैनल को सबस्क्राइब कर देना और साथ ही वेल आइकन को भी दबा देना ताकि हमारी वीडियो का नोटिपिकर सन आप तक पहुच जाए तो चलिए देर न करते हैं सिधे यहाँ से निकलते हैं सोना पहाडी की ओर तो वीडियो पेसे बने रहिएगा आज का वीडियो काफी मज़ेदार और इंट्रेस्टि होने वाली है सो गाइज हम लोग पहुच चुके हैं सोना पहाडी मंदिर और देख सकते हैं यह रही मंदिर तक जाने की रास्ता और यहाँ देख सकते हैं भया के पास हम लोग यहाँ पर इख सकते हैं यही पर दुकान ने तो आप लोग यहां पर जो로 से पर्शादी लिरी का डाली आगी और यह अगली पर धैस nuenda नशुए सब्सक्राइब मंदिर की ओर बंड़ते हैं रही है है ूज्यस आयए और देख सकते हैं कुझी सब्सक्राइब का सेन द吗 inmidd Shoek나라 लोग उपर क्यों बढ़ते हैं सो गाइज देख सकते हैं कुछिस्वरकर का सीन है और यही एक रास्ता है सोना पहाड़ी आने का सिर्णियों के दुवारा और देख सकते हैं कुछ सरा धालूगन आभी रहा है और देख सकते हैं काफी अच्छा वियू है सो गाइज हम लोग फाइनली सोना पहाड़ी मंदिर के उपर आ चुके हैं जो कि एक छोटे से पहाड़ के उपर इस्थित है जो कि गिरिडी जिल्य के अंतरगत में आता है और यहां तीन परकार की पूजा की जाती है एक बगरा पूजा उसके बाद गच्छती यानि मनत के ल करना होगा उसके बाद देख सकते हैं यह रही सोना पहाड़ी मंदिर की में मंदिर यहां पर जाके आपको फुजा करना होगा उसके बाद देख सकते हैं इधर हनुमान मंदिर यहां फिर नीचे आपको जाना होगा बगल में बजरंग मली का मंदिर यहां आपको दर्शन कर के सीधी आपको देख सकते हैं देयाल चोधरी आसमार्थ पीछे है हमारे चीछ से वहां जाकर आपको लगाना होगा उसके बाद यहां पर एक खासित चीज है कि यहां पर अगर अगर आप बाकरा या कुछ भी परसादी का चड़ावा करते हैं तो घर लेकर ना जाए यानि ग कि अंदर ही घर में कोई घर ना घर जाती है इसलिए अगर यहां पर कभी भी पहुँचे तो यहां का परसादी यही पर खाके जाए घर लेकर ना जाए लोगों का कहना है तो चलिए आपको और कुछ नजारे दिखाते हैं तो वीडियो पेसे कंटिनू बने रहें और आपको जानकर की मुताबिक बता दें तो यहां पर 26 जनवरी और 15 अगस्त को बाकराबली बंद रहती है देख सकते हैं यहां पर एक बोड भी लगी हुए है और हमारे पीछे देख सकते हैं यहां पर काफी सरधालू गन यहां पर पहुँचे हुए हैं तो हम लोग स्वगाज हम लोग फाइनली दुवार सेनी बाबायं दुवार सेनी माता के दर्सन करके बाहर आचुके हैं और देख सकते हैं कुजिसपर करकर नजा रहा है जो कि काफी अच्छा लग रहा है काफी प्यारा लग रहा है जो कि एक छोटी से पहाड की उपर यह मंदी और देख सकते हैं सोना पहाड़ी के उपर से देख सकते हैं आस पास के गाउं का ना जारा कुछी सफरकर का है अब यहां जो आप परसाद के गरहन करते हैं और एक चीज़ आने के बाद पता चला कि यहां जो आप परसादी का चरहवा करेंगे वो तो बेको यहाँ पर गाव है तो इसी सीमा के अंदर ही उस पर साधी को खा के खतम करना है इस सीमा के बाहर नहीं ले जाना है So guys, finally हमने काली माता का दर्सन कर लिया है और देख सकते हैं यह रही गेट के बाहर अभी हम लोग यहाँ पर खड़े हैं और मंदिर के अंदर केमरा करना अलाम नहीं है तो बाहर से ही दिखाने का कोशिस कर रहे हैं तो चलिए अब यहाँ से सिधे नीचे की और जाते हैं नीचे देख सकते हैं कुछ इसपरकर का सीन है, तो जितने भी परसाद ही इसको बात लेते हैं, लीचे बैठेवे हैं, सभी को दान दक्ष में करना होगा. जढ़े किए सामे का सफचराव ना में, सभी का इसका बड़ यहन है। तो गाज हम लोग फाइनली पहुंच चुके हैं सिंडियों के नीचे तो चलिए अब जहां पर अपने बाइक को पार्क किया है पूंचते हैं उसके बाद फिर अपने परसादी को गरहान करते हैं तो आज का हमारा यह ब्लोग वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जोरू बाताना और अगर आप लोग यहां सोना पहारी मंदिर नहीं पहुंचे हैं तो आज का हमारा यह ब्लोग वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जोरू बाताना रहो सकेते इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा से करना तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो पर तब तक के ल चाहिए मिलते हैं अृष्टूह नही नही करने लोग पमेशना है वीडियोह से करें आयुरूह।